Tecno Pova 5g आज इंडिया में हो गया है लॉन्च। काफी बड़े साइज का बॉक्स है और यहाँ पे बॉक्स पे बैजिंग है मैनचेस्टर सिटी की, क्योंकि Tecno ऑफिशियल ग्लोबल पार्टनर है मैनचेस्टर सिटी फुटबॉल क्लब का। तो चलिए भाई बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसा है ये phone. Tecno Pova 5g। तो भाई अनरैप फटाफट से कर देते हैं, स्लाइड करके निकालना पड़ेगा बाहर। और यहाँ पे स्लाइड हमने किया और फ़ोन भाई काफ़ी बड़े साइज़ का फ़ोन है। और यहाँ पे सबसे पहले इसको ही निकाल देते हैं। ईथर ब्लैक कलर है ये। User manual, 12 month warranty card, 18 watt का फास्ट चार्जर, टाइप सी का चार्जिंग केबल, सिम इजेक्टर टूल, एक केस, क्वालिटी ठीक ठाक है। बाकी यहाँ पे मैनचेस्टर सिटी लिखा हुआ है। इवन मैं यहाँ पे अगर बॉक्स देखता हूँ तो बॉक्स पे भी आप देख सकते हैं मैनचेस्टर सिटी जो है यहाँ पे उसकी बैजिंग दी गई है। और फाइनली आप मोबाइल पर भी देख सकते हैं बैक साइड में मैनचेस्टर सिटी यहाँ पे बैजिंग दी हुई है, Tecno Pova 5g, और यहाँ पे 50 M P A I triple camera setup आपको दिखाई देगा। चलिए पावर ऑन करते हैं, Tecno पावर्ड बाय एंड्रॉइड। भाई एक बात तो है, मैं बहुत सारे Tecno फोन अनबॉक्स कर चुका हूं। Tecno बड़े साइज के फोन बनाता है और ये फोन भी बड़े साइज का है। अगर आपको बड़े साइज के फोन पसंद है तो Tecno के फोन आपको डेफिनेटली पसंद आने वाले हैं। और वैसे भी अगर टॉप फाइव स्मार्टफोन ब्रांड की बात करें जो कि दस हजार से नीचे के फोन बनाते हैं, तो हाँ Tecno टॉप फाइव के अंदर आता है। लेकिन ये जो 5G phone है इसका डिजाइन की अगर हम बात करें तो डिजाइन मुझे काफी अच्छा लगा। इसका जो ईथर ब्लैक कलर है वो भी मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। हाँ एक कमी जरूर है कि भाई उंगलियों के निशान छप जाते हैं बैक पर, तो आपको यहाँ पे केस लगा के रखना पड़ेगा। बाकी ओवरऑल डिजाइन काफी अच्छा है। आपको राइट साइड में मिल जाता है पावर ऑन ऑफ बटन और इसी में आपको फिंगरप्रिंट मिल जाता है जो कि काफी फास्ट वर्क करता है। यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको वॉल्यूम रॉकर मिल जाते हैं। बॉटम साइड में आपको मिल जाता है three point five M M audio jack, mic और टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट, और यहाँ पे मिल जाता है स्पीकर ग्रिल। वहीं लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे के ऑप्शन मिल जाते हैं और यहाँ पे आप dual five G nano SIM use कर सकते हैं और मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। और अपर साइड में भी आपको एक सेकेंडरी माइक मिल जाता है। ये फोन काफी पावरफुल प्रोसेसर के साथ आता है। तो सबसे पहले इसके परफॉर्मेंस की बात करेंगे। इसके अंदर आपको मिलता है Dimensity nine hundred six N M octa core processor. Performance की जहां तक बात है तो भाई gaming के अंदर इसकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा कमाल की है। अगर आप बीजीएमआई खेलते हैं तो आप स्मूथ में एक्सट्रीम तक खेल सकते हैं, एचडीआर में अल्ट्रा सेटिंग तक खेल सकते हैं। इवन काफी अच्छा आपको एक्सपीरियंस मिलेगा क्योंकि gaming के बहुत सारे फीचर इसके अंदर है। यहाँ पे आपको पैंथर गेम इंजन मिल जाता है, इवन आपको हेल्थ मोड भी मिल जाते हैं और भी बहुत सारे फीचर यहाँ पे मिल जाते हैं। गेमिंग के दौरान यहाँ पे आपको जो टच रिस्पॉन्स रेट है इसका 180 हर्ट्ज का, वो काफी कमाल का एक्सपीरियंस देता है, लैग बिल्कुल भी नहीं करता है और काफी अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस आपको देगा। तो अगर आप गेमिंग के दीवाने हैं तो ये फोन आपको काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। अच्छा, इस फोन के अंदर आपको जी एक्सिस वाइब्रेशन मोटर मिल जाती है। जब आप गेमिंग करते हैं तो आपको काफी अच्छी फीलिंग देता है। अब ये फोन एक 6.9 इंच की बड़े साइज की full H D plus dot in display के साथ आता है। गेमिंग वगैरह में काफी अच्छा एक्सपीरियंस है क्योंकि रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की यहाँ पे मिलती है, टच रिस्पॉन्स रेट 180 हर्ट्ज की मिलती है। इवन आप एप्लीकेशन वगैरह के एनिमेशन देखेंगे तो काफी स्मूथ आपको दिखाई देंगे। और यहाँ पे अगर आप वीडियोस वगैरह देखते हैं तो भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। वीडियोस देखने का एक्सपीरियंस भी काफी कमाल का है। लेकिन हाँ यार, अगर ये डिस्प्ले एमोलेड होती तो मुझे ज्यादा और भी ज्यादा अच्छा लगता। बाकी ऑनलाइन अगर हम स्क्रॉलिंग कर रहे हैं तो काफी ज्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस हमें देखने को मिलता है। एंटुतु स्कोर की बात करें तो कमाल का एंटुतु स्कोर निकाल के देता है। आप देख सकते हैं चार लाख अस्सी हजार के आसपास का एंटुतु स्कोर इसके अंदर आता है, जो कि इस सेगमेंट के फोन में काफी अच्छा स्कोर है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं फोन के कैमरास की। तो यहाँ पे रियर साइड में आपको 50 एमपी का एआई ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया हुआ है, 50 एमपी, 2 एमपी एंड एक एआई कैमरा। और वहीं अगर फ्रंट साइड की बात करें तो आपको 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा दिया हुआ है। बाकी फीचर रिच कैमरा है, यहाँ पे आपको AI cam, portrait, beauty mode, super night mode, slow motion, ultra HD, AR shot, panorama, even document scan कर सकते हैं आप, टाइम लैप्स, शॉर्ट वीडियो का भी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो कैमरा में फीचर तो भाई भर भर के दिए गए। इवन आपको आई ऑटो फोकस का भी यहाँ पे ऑप्शन मिलता है। और अगर बात करें तो आपको वीडियो के अंदर भी ब्यूटी मोड मिल जाता है, वीडियो के अंदर बोके मोड भी मिल जाता है, हालांकि उतना अच्छे से काम नहीं करता, बी फ्रैंक। इवन यहाँ पे आपको एक चीज और भी मिलती है, अल्ट्रा स्टडी मोड, यानी जब आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, आप स्टडी मोड को ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे वीडियो काफी हद तक स्टेबल आती है। बाकी मैं एक चीज जरूर कहूंगा कि थोड़ा और स्मूथ होना चाहिए था, मुझे क्वालिटी ठीक ठाक लगी, बहुत बढ़िया। यहाँ पे जो अल्ट्रा स्टडी मोड के वो नहीं लगी। इवन अगर हम व्लॉगिंग करते हैं तो व्लॉगिंग हाँ इससे कर सकते हैं, क्योंकि फ्रंट साइड में भी आपको ब्यूटी मोड मिल जाता है और अल्ट्रा स्टडी मोड को भी आप ऑन कर सकते हैं। फोर के थर्टी एफ पी एस तक इससे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फोटो की जहां तक बात है तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 50 मेगापिक्सल का आप देख सकते हैं ये फोटो है जो मैंने एआई कैमरे से क्लिक किया है। इवन बहुत सारे फिल्टर भी इसके अंदर आपको मिल जाते हैं, आप फिल्टर वगैरह भी यूज कर सकते हैं, काफी अच्छी अच्छी फोटो क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ इसका पोर्ट्रेट मोड, तो ब्लर काफी अच्छे से ये कर लेता है। इवन यहाँ पे अगर बात करें तो इसकी सेल्फी आप देख सकते हैं, सेल्फी में आपको बोके मोड मिल जाएगा और यहाँ पे आपको जो है नॉर्मल एआई कैमरा भी मिल जाएगा। हाँ, अल्ट्रा वाइड जो फोटो है उसका ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिला, यानी हम अल्ट्रा वाइड फोटो इससे क्लिक नहीं कर सकते, तो इसके अंदर एक अल्ट्रा वाइड कैमरा भी होना चाहिए था। 4K video बहुत रिकॉर्ड करते हैं मोबाइल से, तो आप इसे 4K 30 F P S तक रिकॉर्ड कर सकते हैं, इवन टाइम लैप्स भी बना सकते हैं। अब भाई बड़े साइज का फोन है तो भाई बैटरी भी बड़ा होना जरूरी है। तो यहाँ पे आपको मिलती है सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी, जो कि काफी बड़ी होती है। इवन यहाँ पे 18 वोल्ट का in the box fast charger मिल जाता है। 33 मिनट के अंदर 50% ये फोन चार्ज हो जाता है। बाकी इसका जो प्रोसेसर है वो सिक्स एन एम पे बना हुआ है, तो जो बैटरी की एफिशिएंसी, जो पावर एफिशिएंसी है वो आपको काफी अच्छी मिलती है। आप काफी टाइम तक इसमें gaming कर सकते हैं। स्टोरेज की जहां तक बात है तो भाई एट जीबी की L P D D R five RAM मिल जाती है। विद मेमोरी फ्यूजन आप इसको as a virtual RAM eleven GB तक एक्सपेंड कर सकते हैं। वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज मिल जाती है, वो भी यू एफ एस 3.1। बाकी ऐप को आप कितना भी ओपन कीजिए फटाफट फटाफट ओपन हो जाती है, कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलता है। इवन Tecno ये कहता है इस फोन के बारे में कि इसका जो एप्लीकेशन स्टार्टअप स्पीड है वो 80% तक इंक्रीज है, जो कि मुझे देखने को भी मिला। मुझे परफॉर्मेंस में कोई भी कमी नजर नहीं आई। बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो हाई ओएस मिल जाता है जो कि बेस्ट है एंड्रॉइड 11 पर। बाकी इसका यूआई मुझे काफी ठीक लगा। और अगर मेरे फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूं इस फोन के बारे में तो भाई इसकी जो प्राइस है वो है नाइनटीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन, यानी लगभग बीस हजार रुपए का ये फोन है। तो मेरे फर्स्ट इंप्रेशन इस फोन के बारे में ये है कि भाई gaming के लिए काफी ठीक है फोन, परफॉर्मेंस काफी अच्छी है। हाँ, इसके अंदर मेरे को दो थोड़ी थोड़ी कमी लगी, जैसे कि इसकी जो डिस्प्ले वो अगर एमोलेड होती तो ज्यादा अच्छा होता, और कैमरा जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी और अच्छी होनी चाहिए थी। बाकी आप बताइए यार आपको ये फोन कैसा लगा, जो भी आपके विचार हो कमेंट सेक्शन में लिख देना। इस video को लाइक कर देना क्योंकि बहुत मेहनत लगती है ऐसी unboxing video बनाने में, और video को शेयर भी कर देना। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करना। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।